स्टार प्लस के पॉपुलर शो ये रिष्टा क्या कहलाता है में इन दिनों ट्विस्ट एंट टर्न्स देखने को मिल रही है खुशियां अचाना गम में बदल गई है लेकिन खबर मिली है कि शो में एक बार फिर से आएगा लीप वाला ट्विस्ट और बदल जाएगी शो की कहानी मगर जारकारी मिल रही है कि इस बार शो में फिर से किसी की मौत वाला महा ट्विस्ट आएगा तो अब सवाल ये है कि आखर शो में किसकी मौत से सुझेगा कायरा का मसला आईए आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं दरदर शो में दिखाया जा रहा है कि कार्तिक और नायरा छे साल के सेपरेशन के बाद एक होने ही वाले थे कि अचानक से नायरा का एकसिडेंट हो गया अब डॉक्टरों का कहना है कि नायरा की दोनों किड्नी फेल हो चुकी है वर यहां तक तो आपने सीरिल में देखी लिया है लेकिन अब चलिए आते हैं में ट्विस्ट पर तो ट्विस्ट यह है कि जहां एक और किड्नी फेल का खत्रा मौत का सवाल बनकर नायरा की जिंदगी पर मंड़ा रहा है तो वहीं इसी के साथ सवाल ये उठ गया है कि क्या इसी मोहाने से शुरू हो जाएगी ये रिष्टा में नए लीप की तैयारी क्या किड्नी फेल से हो जाएगी नायरा की मौत और ओडियंस के दिल को लगे का धक्का या फिर नायरा को बचाते बचाते चली जाएगी वेदिका की ही जान वल क्या होगा शो में इस पर तो कुछ खास खुलासा नहीं हुआ है लेकिन शोकेस करन्ट ट्रैक को देखकर ऐसे चांसिस हैं कि शो में आगे वेदिका की मौत से उनके ट्रैक को खत्म किया जाएगा और शो आगे लीप की तरफ पड़ेगा दरसल शो में दिखाया गया है कि वेदिका नायरा को किड़नी देने के लिए तयार तो हो गई है लेकिन उसने एक शर्ट रखी है वेदिका का कहना है कि वो नायरा को किड़नी देगी लेकिन कार्तिक को तलाक नहीं देगी अब कर्तिक नायरा को बचाने के लिए वेतिका की बात भी मान लेगा ऐसे में वेतिका की ये शर्थ कर्तिक नायरा के एक बार फिर separation पर महुर लगाती दिख रही है लेकिन ऐसे में खबर ये भी मिल रही है कि शोके मेकर्स अपने वादी के मुताबिक एक बड़ा ट्विस्ट लाएंगे यानि कार्थिक नायरे काई सेपरेशन इतनी आसानी से नहीं होगा इसमें और भी ज्यादा इंट्रेस्टिंग मसाला होगा दरसल माना जा रहा है आपकी मेकर्स एक बार फिर लेंगे वेदिका को फिर से कार्थि के जिन्दकी में लाने का रिस्क वैसे पिशली बार जब वेदिका कार्थि के जिन्दकी में आई थी तो ये ट्विस्ट काफी लोगों को पसंद नहीं आया था और इसकी वज़े से शो के टी आरपी पर भी असर पड़ा और अब फिर से ऐसी ही नौबत है कि नायरा को किद्नी डोनेर करने के बदले विदिका कार्ति को अपने पदी के तौर पर वापस चाहती है यानि वाकई मामला काफी क्रिटिकल है वगर क्योंकि प्रेडियूसर्स ने महीनों पहले ही अलान कर दिया था कि फरवरी 2020 से ये रिष्टा में बड़ा लीप आएगा तो ऐसे में आउडियोंस अभी मान कर चल रही है कि इस लीप का किसी ना किसी की मौत से जरूर वास्ता होगा और कार्तिक नायरा के सेपरेशन में ये मौत वाला ट्विस्ट आ सकता है अब कार्तिक और नायरा विसे तो शो के में किरदार है ऐसे में वेदिका की मौत शो में दिखाई जा सकती है इस पर सब की नजर है तो सवाल यही उठता है कि क्या नायरा का अस्पताल जाना ही इसी की तैयारी है क्या नायरा की जिंदिगी और मौत से जूजना इसे लीब की प्रिपरेशन है लेकिन अगर वहागाई एक बार फिर मेकर्स वही ट्राक रिपीट करेंगे तो यह देखने वाली बात रहेगी कि क्या इस बार किसी किरदार या फिर वेदिका की ही मौत होगी और कहानी में नया ड्विस्ट आएगा तो देखते हैं कि कहीं ऐसा नहो कि नायरा को किटनी डोनेट करने का सौधा वेदिका के लिए ही महगा पड़े वाल देखते हैं कि ये रिष्टा में आगे क्या होगा लेकिन लगता तो यही है कि शो में लीप से पहले बहुत ही मेजर धम्मा का होगा